नोडबंदी के फैसले के बाद सरकार ने कड़ा रुख अपनाया है इसकेंद्र सरकार ने कहा है कि 50 दिन की निर्धारित अवधी के दौरान धाई लाक रुपई से अधिक की अगोशित संपत्ती पर टैक्स और जुर्माना दोनों ही देना होगा इस संबन्द में वैंक जमा करने पर रिपोर्ट रखेंगे राजस्वस्त चीफ हस्मुक अधिया ने बताया कि 10 नवंबर से लेकर 30 दिसम्बर के भीतर धाई लाक रुपई से अधिक जमा कराने वाले हर खाते की रिपोर्ट रखी जाएगी टेक्स में भाग जमा करता कि इंकम टेक्स रिटरन से इसका मिलान करेंगे और हिसाब नहीं मिलने पर उचुद कारवाई की जाएगी इस मामले में जमा करता कि घोशित राशी का रिकॉर्ट नहीं मिलने को कर चोरी के रूप में देखा जाएगा और इस संबन्द में आयकर एक्ट के सेक्शन 271 के तहट उस पर पैनल्टी और 200 प्रतीशत का जुर्माना लगाया जाएगा अधिया ने कहा कि उन छोटे कारोबारियों, ग्रहनियों, कलाकारों व कामगारों को चिंतित होने की जरूरत नहीं है जिनोंने कुछ नगदी बचा कर खर में रखी हुई है उन्होंने कहा कि इस तरह के लोगों को आयकर विभाग की जाँच आदी के बारे में चिंतित होने की जरूरत नहीं है दिया यहां इमानदारी से पैसा जमा करने वालों को चिंता करने की जरूरत नहीं है लेकिन जो लोग आयकर देने से बचते हैं और टेक्स चोरी करते हैं अब उनकी खैर नहीं होगी क्योंकि सरकार ने अब सक्त रुक अक्तियार कर लिया है देखते रहे डी बिलाइव